हेलो फ्रेंड्स, हम सबको pav bhaji बहुत पसंद होती है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जब हम इसको बनाने जाते हैं तो बाज़ार जैसा टेस्ट लाने के लिए हमें कम से कम आधा घंटे तक तो इसको कंटिन्यू मैश करना ही पड़ता है, वैसा ही टेस्ट लाने के लिए। लेकिन इस रेसिपी के साथ ऐसा नहीं होगा फ्रेंड्स। मेरे मेथड से आप pav bhaji बनाएंगे, जो तवा भाजी का टेस्ट रहता है वही टेस्ट आपकी भाजी का भी आने वाला है। तो फ्रेंड्स, मेरे मेथड को आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी में जो मसालों का फ्लेवर उभर कर आएगा और पाव को सॉफ्ट कैसे बनाना है, ये ट्रिक भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो मेरी वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें और मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना ना भूलें। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक कुकर ले लिया है जिसमें हम भाजी को तैयार कर लेंगे। उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल ऐड किया है। इसके बाद मैं ऐड कर दूंगी इसमें एक चम्मच जीरा, एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर pav bhaji masala और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर को ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। टमाटर को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लूँगी और यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ काट कर रखी हैं, जैसे कि एक कटोरी मैंने यहाँ पर बीन्स को काट के रखा है, एक कटोरी फूल गोभी और एक कटोरी मैंने गाजर को काट कर रखा हुआ है। इन सबको मैं अच्छे से मसाले में मिक्स कर लूँगी और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो गिलास पानी और एक चम्मच नमक। यहाँ पर मैंने सब्ज़ी को अच्छी तरह से मिला लिया है और अब मैं यहाँ पर इसमें दो से तीन सीटी लगा लूँगी। तो देखिए कितनी जल्दी और कितने अच्छे से हमारी सब्जियाँ पककर तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं। पहले मैं कुकर को चूल्हे से हटा लूँगी और यहाँ पर देखिए अब मैंने कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। कढ़ाई हमें यहाँ पर बड़ी ही लेनी है, उसके दो रीज़न है। एक तो बड़ी कढ़ाई में हमारी कुकिंग जल्दी हो जाती है और बहुत आसानी से होती है। दूसरा ये कि जब हम ज़्यादा मात्रा में कोई चीज़ बनाते हैं तो हमें एक उसमें कन्वीनियंस रहती है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई के अंदर सबसे पहले सरसों का तेल इस्तेमाल किया है और उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा मक्खन ऐड कर दिया है। इसके बाद मैंने इसमें लगभग दो चम्मच कसा हुआ अदरक और एक चम्मच कसी हुई लहसुन ऐड की है। इसको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जब ये तेल एरोमेटिक हो जाएगा तो मैं इसमें एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज भी ऐड कर लूँगी। प्याज को हमें सिर्फ हल्का सा ही भूनना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे डार्क नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की कटी हुई शिमला मिर्च भी ऐड की है। शिमला मिर्च को यहाँ पर मैंने बारीक काट कर रखा हुआ था। उसके बाद यहाँ पर मैंने आधा कटोरी हरी मटर भी इसमें ऐड कर दी है। इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए जब ये भून जाएगी तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच यहाँ पर मैंने pav bhaji masala ऐड किया है और थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी भी इसमें ऐड कर दी है। इनको मैं अच्छे से भून लूँगी और उसके बाद यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू को उबाल कर रखा हुआ है। इनको मैं मैश करके इस मसाले में ऐड कर लूँगी।
मेरे बताए गए सभी स्टेप्स को आप प्रॉपरली फॉलो कीजिएगा फ्रेंड्स, तभी आपकी पाव भाजी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। आलू को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसके बाद हम यहाँ पर ऐड कर देंगे हमारी पकी हुई सब्जियाँ भी। तो चलिए आलू तो अच्छे से मसाले में मिक्स हो चुका है, अब मैं इसमें सब्जियाँ भी ऐड कर देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्जियाँ भी मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। अब सब्जियों को हमें इसमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। उसके बाद हमें सब्जियों को अच्छी तरह से मैश करना है। अगर आपके पास पोटैटो मैशर है तो आप उसकी हेल्प से इसको मैश कर सकते हैं। अगर आपके पास पोटैटो मैशर अवेलेबल नहीं है, जैसे कि मेरे पास नहीं है, तो आप जो ये झारा होता है जिससे हम पूरी छानते हैं, आप उसको ले लीजिएगा और उससे इसको अच्छी तरह से मैश कर दीजिएगा। आपकी पाव भाजी उसी तरीके से मैश हो जाएगी। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है फ्रेंड्स। देखिए इस तरीके से कितने अच्छे से मैंने भाजी को मैश कर लिया है। लगभग 10 मिनट के लिए अब हम इसको पका लेंगे। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि जब हम भाजी को पकाएं तो इसे सिर्फ हमें मीडियम आंच पर ही पकाना है। अगर हम गैस को फुल कर देंगे तो ये जो है ड्राई हो जाएगी और पाव के साथ जब हम इसको खाएंगे तो ये खाने में अच्छा फील नहीं देगी। भाजी का फ्लेवर बढ़ाने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा कटा हुआ धनिया भी ऐड कर दिया है। धनिया ऐड करने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बूस्ट अप हो जाएगा। दो मिनट के लिए भाजी को और पका लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए भाजी तो हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। आप भी इस रेसिपी को प्लीज़ ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। मेरी गारंटी है कि आप मार्केट की भाजी खाना भूल जाएंगे। तो चलिए ये तो तैयार हो चुकी है, अब हम पाव भी सेक लेते हैं। तो यहाँ पर तवा तो हमारा गर्म हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर अब मैं पाव लूँगी और पाव में मैंने कट लगा लिया है। थोड़ा सा मैं इसमें बटर का इस्तेमाल करूँगी क्योंकि सभी को लगता है कि हमें मार्केट जैसा पाव चाहिए, मार्केट जैसी भाजी चाहिए। तो चलिए हम मार्केट वाला टच इसमें दे देते हैं। मक्खन में मैंने ऐड कर दिया है थोड़ा सा हरा धनिया, कसूरी मेथी और जो पाव भाजी हमने बनाई है ना वो वाली भाजी मैंने इसमें ऐड की है। तो पाव को मैंने इसमें रख दिया है और अच्छी तरह से इसको सेक लिया है। आप भी यही वाली ट्रिक इस्तेमाल कीजिएगा तो देखिए कितने अच्छे से पाव एकदम सॉफ्ट बनेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी भी बनने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, पाव भी हमारा सिक चुका है, भाजी भी तैयार है। तो चलिए करते हैं इसकी प्लेटिंग। आप भी अपनी फैमिली के लिए इसको घर पर ही बनाइए और बाहर का खाना खाने से उनको बचाइए, क्योंकि घर का बना हुआ खाना एकदम शुद्ध होता है। हमारे बच्चे घर का खाना खाएंगे तो वो एकदम हेल्दी रहेंगे, इससे ज़्यादा हमें और क्या चाहिए। तो I hope मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छी लगी है तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं जल्दी एक और नई रेसिपी के साथ।